Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। गुड इवनिंग। मैंने कर दी है अपने वीडियो की शुरुआत एक नए दिन के साथ और उम्मीद करूँगी आपको मेरा वीडियो पसंद आए। तो अभी शाम का टाइम है और छोटी छोटी भूख लगी हुई है, जैसे कि हल्की फुल्की होती है ना, वो वाली भूख लग रही है। तो यहाँ पर बना रही हूँ मैं मैक्रोनी और पास्ता दोनों मिक्स करके। तो क्योंकि अनुष्का को ना मिक्स करके ज़्यादा पसंद है तो फिर ना मैं वही वाले बनाती हूँ। अब फ़िलहाल ना मैगी तो बहुत ही कम बन रही है। वो भी एक टाइम था कि जब हम ना बहुत ज़्यादा मैगी बनाते थे, लेकिन जब बहुत ज़्यादा कोई भी चीज़ हो जाती है ना तो फिर वो हमें अच्छी नहीं लगती है। तो हमने ना फिर अभी कुछ दिन के लिए मैगी की जगह पास्ता और मैक्रोनी मंगवाए हैं। मैंने कहा थोड़ा ना वो होता है स्वाद जो होता है वो चेंज हो जाता है, टेस्ट चेंज हो जाएगा। तो अभी इसीलिए फिर मैं वो ही बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर तैयारी कर दी है, वो काट लिया था, प्याज काट लिया था और प्याज काट लिया था, नहीं सॉरी, प्याज काट ली थी, है ना, तो वो काट ली थी और टमाटर काट लिए थे। क्योंकि अभी जब मैं बातें आपसे कर रही हूँ ना तो काफ़ी रात हो गई है और मुझे ना नींद आ रही है, तो नींद में पता नहीं क्या कुछ बोल जाती हूँ, हो जाता है। तो नींद आ रही है, लेकिन ये काम भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे नींद आए या कुछ हो। जो हमारा काम होता है ना वो हमें ना उसकी वो रहती है कि हमारा ये काम नहीं हुआ, और ये काम भी ना मेरे लिए एक बहुत ही वो बन गया है, जैसे कि जिम्मेदारी होती है ना काम की, वो वाली चीज़। तो मुझे ना अभी बहुत तेज़ नींद आ रही थी, लेकिन मैंने सोचा कि चलो बात कर लेते हैं पहले और इसको ना वो कर देते हैं, आप तक पहुंचाने के लिए तैयार कर देते हैं वीडियो को, तब सोएंगे। तो अभी यहाँ पर मैं वही बना रही हूँ मैक्रोनी और पास्ता, और मैंने तड़का भी लगा दिया है और जो सामान यहाँ पर मैंने लिया था उसे रख देती हूँ वापस से ऊपर, जैसे कि मसालदानी है, तेल लेते हैं, वो सारी चीज़ें। तो अभी वो जो भी बर्तन थे वो भी मैंने साइड कर दिए हैं। और बस ये बहुत जल्दी से बनकर तैयार हो जाती हैं, बस बॉईल करने में थोड़ा टाइम लगता है, बाकी तो फिर ये बहुत जल्दी से बन जाती हैं। तड़का लगाते हैं, फटाफट से तैयार हो जाती हैं। अभी मैं इसमें सॉस भी डाल दूँगी और सॉस मैं यहीं पे डाल दूँगी ऊपर ही, ऐसा नहीं है गैस से नीचे कढ़ाई रखने के बाद जब वो डालूँगी, नहीं, मैं इसमें ऐसे ही डाल देती हूँ। और जब हम मैक्रो वो बनाते थे ना मैगी, तब हम ना जब ये बन जाती थी और प्लेटों में हम सबके लिए लगाते थे, तो फिर सब अपने अपने हिसाब से डाल लेते थे, जिसको पसंद होती थी जितनी उतनी। लेकिन इसमें क्या है कि इसमें ना इस तरह से ही डालते हैं। तो मैंने अभी डाल दी है और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। बहुत थोड़ी सी बनाई है, ज़्यादा नहीं बनाई है, क्योंकि मैं और अनुष्का हैं तो थोड़ी थोड़ी खा लेंगे, और अनुष्का के पापा जी हैं नहीं तो वो नहीं खाएंगे, और वो ना इन चीज़ों को कम ही पसंद करते हैं, वो इतनी ना खाते भी नहीं हैं। तो इसीलिए मैंने साथ ही साथ ना कढ़ाई भी सिंक में रख दी है और अभी इसमें पानी डाल दिया है। अगर मैं ऐसे ही छोड़ देती ना तो इसमें ना वो हो जाता, बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं, जम जाता। तो इसीलिए फिर मैंने यहाँ पर भगोना रख दिया है और अभी मैं बनाऊँगी चाय, साथ के साथ चाय भी बना लूँगी। तो ये दोनों काम मेरे किचन के ख़त्म हो जाएँगे फ़िलहाल के लिए, अभी के लिए। पत्ती डाल दूँगी, चीनी डाल दूँगी और अदरक डाल दूँगी। अदरक दो जगह रख रखी है मैंने, जो भी आई थी वो मैंने नीचे रख दी है और जो पहली थी वो मैंने इसमें रख दी है। तो उससे क्या होता है ना, फिर जो पहली आई हुई चीज़ें होती हैं वो ही पहले इस्तेमाल होती हैं फिर ना, वरना तो अगर उनको पहले कर लें जो बाद में आई हैं तो फिर ये और भी ज़्यादा बेकार हो जाती हैं। और देखिए मेरी चाय कितने अच्छे से उबलने लगी है। चाय पी ली है और वो भी खा लिया है, मैक्रोनी और पास्ता खा लिए हैं, चाय पी ली है। और अभी आ गई हूँ मैं फटाफट से तह करने के लिए कपड़ों की। कपड़े उतार करके लेकर के आई थी तो मैंने सोचा कि चलो इनकी तह कर देते हैं, साथ के साथ इस काम को भी निपटा लेते हैं, क्योंकि ये काम ना ऐसा होता है कि जब तक हम कपड़ों की तह नहीं कर लेते हैं ना तो हमें लगता है कि हमारे कपड़े धुले ही नहीं हैं और अभी हमारा कपड़ों का काम ख़त्म हुआ ही नहीं है। कपड़ों की तह करने के बाद फिर मैं आ गई हूँ मशीन में कपड़े लगाने के लिए। और भी कपड़े थे जो मुझे मशीन में लगाने थे, क्योंकि हमारे यहाँ पर मौसम ख़राब हो गया था तो वो कपड़े ए, शायद कल के थे जो अभी मैंने जिनकी तह की है है ना। तो अभी जो कपड़े आज के हैं वो मैं मशीन लगाऊँगी यहाँ पर, और मशीन को ले आई हूँ और फटाफट से पानी वगैरह डालती हूँ। और अभी ना मैंने क्या किया कि जैसे ही मैंने इसमें ना कपड़े रखे हुए थे जो भी नहा करके उतार देते हैं कपड़े, तो मैं इसी में रख देती हूँ, क्योंकि ना इधर उधर रखे अच्छे नहीं लगते हैं। और मैंने क्या किया कि पहले मशीन का स्विच लगा दिया और जैसे ही मैंने इसमें हाथ नीचे की तरफ़ किया ये कपड़े निकालने के लिए और एकदम से ये घूमने लगी और मैं ना बहुत तेज़ डर गई थी, है ना। हो जाता है, हम जब काम, कोई भी काम हम जल्दी में करते हैं ना तो फिर हमारे साथ ये होता ही होता है और ना मैं ज़रा सा ध्यान नहीं देती तो बहुत सारी चीज़ें वो भी हो जाती हैं, परेशान हो जाते हैं हम। पर मैंने निकाले, मैं डर ज़्यादा गई थी, लगा मेरे कुछ भी नहीं था पर मैं डर बहुत ज़्यादा गई थी। तो कोई नहीं, अभी मैंने यहाँ पर पानी चला दिया है मशीन में और यहाँ पर मैंने सरफ भी डाल दिया है और जो भी कपड़े यहाँ पर नीचे मैंने रखे हैं उनको डालूँगी और पहले डालूँगी सफ़ेद कपड़े जो कि मैंने ले लिए हैं हाथ में। थोड़े से ही कपड़े हैं सफ़ेद और थोड़े से ना अभी एक आधा नीचे होगा तो फिर मैं उसमें से देख करके छांट करके फिर मैं इसमें डाल दूँगी। मशीन लगा जाऊँगी, कपड़े धुलते रहेंगे और अपने काम में बाकी के करते रहूँगी। यही फ़ायदा होता है मशीन का कि काम होता रहता है और हम दूसरा काम भी करते रहते हैं। तो हमारे ना एक साथ दो काम हो जाते हैं, एक तो जो हम करते हैं वो और एक जो मशीन करती है वो, है ना। जैसे कि अभी ये मशीन है कपड़े धुलनी, ये अपना काम करती रहेगी और हम अपना काम करते रहेंगे। और जैसे वो हुआ, हम सुबह को मट्ठा चलाते हैं, जब दही लगाते हैं जिनसे हम मट्ठा बनाते हैं उसको लगा देते हैं तो फिर भी हम काम करते रहते हैं और हमारा उधर मट्ठा भी चलकर तैयार हो जाता है। मक्खन तो हमें ही निकालना पड़ता है, लेकिन हाँ जो टाइम चलाने में लगता है वो हमें नहीं लगता है। लेकिन मुझे तो ना मशीन के तरफ भी वो ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि हमारी मशीन गिर जाती है, उससे पता नहीं कैसे रपट जाती है, या तो टेल्स हैं नीचे, पत्थर जो भी बोलते हैं मुझे पता नहीं है, टेल्स हैं पत्थर हैं जो हैं, तो वो स्लिप है ना उस पे से वो पतीली ना बहुत तेज़ रपटती है, तो जिसकी वजह से वो हल करके नीचे गिर जाती है। हालती है जब पतीली तो वो नीचे गिर जाती है मशीन। अभी गिरी नहीं है लेकिन कई बार हो गया है, गिरने से बच गई है। और वो आवाज़ करने लगती है, जब झुकने लगती है ना तभी उसकी आवाज़ आने लगती है और मैं फटाफट से दौड़ लगाती हूँ तो मैं संभाल लेती हूँ उसको। तो अभी यहाँ पर शाम का टाइम है और शाम के टाइम में झाड़ू भी लगनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, जो कि सुबह शाम, सुबह में लगती है, शाम में भी लगती ही है सबके घर। तो मैं यहाँ पर वही कर रही हूँ, फटाफट से झाड़ू लगा लेती हूँ। झाड़ू लगाने के बाद ना फिर मुझे एक काम और भी करना है और मेरी दवाई की ना वो रखी हुई है यहाँ पर बोतल, तो अभी तक मेरी दवाई नहीं आई है और जिसका आना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। पर ये ही है कि बहुत छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं ना, उनको हम भूल जाते हैं। कोई काम ऐसा होता है बहुत बड़ा होता है तो उसका हमें याद रहता है, और जब हमें याद रहती हैं चीज़ें जब हम ना परेशान होते हैं, तो इसीलिए तो अभी रखी हुई है और मैं नहीं मंगवा पाई हूँ अनुष्का के पापा जी से।
तो अभी यहाँ पर ना मैंने सारे पर्दे खोल लिए हैं, एक जगह कर दिए हैं और मैं लगा रही हूँ यहाँ पर झाड़ू। कपड़े धुल रहे हैं, झाड़ू लगा रही हूँ। चाय हमारी बन गई है शाम वाली, हमने पास्ता और मैक्रोनी वो भी बना ली हैं, खा लिए हैं, सारा काम हो गया है। अब बस शाम के खाने की तैयारी होगी। तो अभी उसमें टाइम है, अभी इतनी जल्दी मैं नहीं करूँगी क्योंकि ना अभी टाइम ज़्यादा है तो फिर इतनी जल्दी से बना कर भी ना ठीक नहीं है। तो सब्जी की तैयारी कर देती मैं अगर मुझे काम नहीं होता, लेकिन अभी मुझे ना कुछ काम करना है जो कि मैंने सोच रखा है, काफ़ी दिनों से सोच रखा है, लेकिन वो हो ही नहीं पाता है। बस वही चीज़ें हैं कि हम इन छोटी छोटी चीज़ों को बहुत जल्दी से भूल जाते हैं। और अभी ना मैं सोच रही हूँ कि अभी टाइम भी है और काम भी मेरे पास अभी कुछ भी नहीं है, तो बस झाड़ू लगाने के बाद मैं फ्री हो जाऊँगी। तो अब मैं सोच रही हूँ एक डेढ़ घंटे या दो घंटे अगर मैं उस काम को दे दूँगी तो फिर मेरा कोई भी ऐसा काम नहीं है जो छूट जाएगा, इसीलिए। तो अभी देखते हैं, पहले झाड़ू लगाते हैं और फिर फटाफट से वही काम करना शुरू करते हैं। झाड़ू ना यहाँ पर मैंने लाइट जला ली थी क्योंकि लाइट से क्या है कि जो भी इधर की फ्रिज की साइड है ना, अगर मैं नहीं जलाती हूँ तो थोड़ा उधर ना कम होता है, रोशनी जाती है फ्रिज की साइड में। लाइट जला लेते हैं तो अच्छे से चली जाती है, तो उससे कचरा वगैरह जो भी होता है वो हमें दिख जाता है। इसीलिए फिर मैंने लाइट भी जला ली थी और इसीलिए मैंने पर्दे खोल रखे थे कि मुझे ना अच्छे से मैं झाड़ू लगा लूँ। ऐसा तो नहीं है कि मैं पर्दे लगा लूँगी तो मैं झाड़ू नहीं लगा पाऊँगी, मैं लगा लेती हूँ, पर यह है कि उसे हटाने से ना बहुत अच्छे से साफ़ दिखने लगता है। कोई भी चीज़ छोटी मोटी नीचे रह जाती है वो भी दिखने लगती है। तो बस इसीलिए मैंने पर्दों को हटा लिया था और मैंने ना कचरा, जो भी कचरा था डस्टबिन में डाल दिया है इकट्ठा करके। और यहाँ से ना दो तीन बार में मुझे ये उठाना पड़ता है। पहले एक बार उठा लिया, उसमें मोटा मोटा आ जाता है, फिर छोटा छोटा भी रह जाता है, जो कि हमें दो तीन बार जब हम इसे अच्छे से ऐसे साफ़ कर लेते हैं ना, जब जा कर के ये ऐसे साफ़ होता है। तो झाड़ू मैंने लगा दी है, झाड़ू को झाड़ूँगी अच्छे से रख करके आऊँगी। और मैंने ना झाड़ू रखने के बाद फिर आ गई हूँ मैं इधर। ये बेड सीट हमारी बेकार हो गई है और बेकार ना एक जगह से ही हुई है बीच में से। तो मैं सोच रही हूँ कि इसे ना कट कर देते हैं तो चारपाई पर तो ये फिर भी आ जाएगी। काफ़ी बड़ी बेड सीट ये थी, ये बहुत ही अच्छी थी और बहुत ही अच्छा इसका कपड़ा था। ऐसी बेड सीट ना अभी तक भी मुझे नहीं मिली है। और इसी बेड सीट को देख करके मुझे लगता था कि हाँ मुझे ऐसी ही लेनी है। मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी, बहुत ही अच्छी लगती थी। तो अभी ये बेकार हो गई है तो मैंने ना काफ़ी दिनों से इसको ऐसे ही रख रखा था, चारपाई पे डाल रखा था। फिर आज ना मुझे याद आया मैं क्यों ना इसको ना इस तरह से सही कर लूँ। तो उस पर तो वैसे भी इतनी बड़ी की ज़रूरत नहीं है, चारपाई पे छोटी ही काम कर जाती है, तो इसको थोड़ा छोटा कर लेंगे। मैं यहाँ पर इसी को कर रही थी, इसको छोटा कर लूँगी। और इसमें से ना फिर मैंने दो तकिए के कवर भी निकाले थे।
एक तो काफ़ी बड़ा था और एक छोटा था। अगर जैसे मेरे और हैं तकिए, अगर उनके कवर होते तो शायद कई कवर बन जाते तकियों के, लेकिन एक तकिया तो बहुत ही लंबाई चौड़ाई उसकी बहुत काफ़ी है, वो उसके लिए बनाया था। और एक जिस चारपाई पे ये डली रहती थी चादर, उसके लिए बनाया था, जिस जो उस पर रखा रहता था ना तकिया, उसके लिए। तो मैंने जो मुझे कटिंग करनी थी, जो भी करना था, वो मेरी हो गई है और बारी आ गई है इधर सिलाई करने की, जो कि मुझे अभी थोड़ी सी यहाँ पर सिलाई करनी है। मुझे ना सिलाई करनी है तकिए के कवर की, जो कि अभी मुझे बनाने हैं। तो बस वही काम चल रहा है मेरा। मैंने कहा चलो आज इस काम, और जब हम ना किसी भी काम को लेकर के बैठ जाते हैं तो वो हो ही जाता है, वरना तो ना आज नहीं कल करेंगे, कल नहीं फिर अगले दिन करेंगे, ऐसे करते हुए ना मुझे काफ़ी टाइम हो गया है। और मैं काफ़ी टाइम से सोच रही थी कि मैं ना इन तकियों के कवर बनाऊँगी, कवर बनाऊँगी, लेकिन वही है, होता नहीं है। सोचते तो हम बहुत कुछ हैं, लेकिन सब कुछ हमारे ही कहने से, हमारे ही करने से नहीं होता है। पर ये तो चीज़ें ऐसी हैं कि तकियों के कवर बनाना है, जब भी टाइम मिले फटाफट से मशीन लो, मशीन है और सिलाई करने के लिए लग जाओ तो हो जाती हैं चीज़ें। तो अभी यहाँ पर मैंने ना सारी चीज़ें अच्छे से वो कर ली थी, काट ली थी। मैंने तकिया ही उठा करके ले लिया था, मैंने कहा छोटा बड़ा ना हो जाए, तो उससे अच्छा है कि जिस चीज़ के लिए हम जो कुछ बना रहे हैं उस चीज़ से पहले अच्छे से उसको नाप तोल कर लें, तो फिर बाद में ना हमें आसानी रहती है, दिक्कत नहीं होती है। वरना तो बार बार झंझट लगता है हमें बनाना, फिर उसको बेकार करना।
पर चल रही है शाम के खाने की तैयारी और कढ़ाई मैंने रख दी है गैस पर, तेल डाल दिया है, तेल गर्म हो गया है और इधर मैंने ले ली है मटर और खाने में बन रहा है कुछ स्पेशल। और यहाँ पर ये मसाले ले लिए हैं, इधर मसालदानी ले ली है और यहाँ पर ना मैंने ये देखिए ग्रेवी भी तैयार कर ली है। ये देखिए लाइट का इंतज़ार कर रही थी तो लाइट भी आ गई है। और यहाँ पर रख रखी है मैंने, मैं भी बताती हूँ आपको क्या बना रही हूँ मैं। तो मैं बना रही हूँ आज, आप देखकर समझ गए होंगे, मशरूम की सब्ज़ी बना रही हूँ मैं और मुझे ना अच्छी लगती है, तो मेरा मन था कि चलो आज मशरूम की सब्ज़ी बनाते हैं। तो यहाँ पर ना मशरूम हमने, मैंने धो करके काट कट करके रख लिए हैं और इधर रखी हुई हैं। ये इसमें ना मशरूम आई थी तो ये ना डिब्बी मुझे अच्छी लगी और मैंने इसमें ये हरी मिर्च रख दी है, है ना, अच्छी लग रही है। तो अभी फटाफट से बनाते हैं, इसमें जीरा डालते हैं पहले। तो यहाँ पर ना मैंने ग्रेवी जो बनाई थी वो इसमें डाल दी है, ये देखिए। और अभी ना इसको अच्छे से पकने दूंगी, ये देखिए। और मटर को ना मैंने बॉईल कर लिया था क्योंकि मटर रखी हुई ना थोड़ी वो हो गई थी तो अच्छे से गल नहीं पाती इसके साथ, या फिर पहले इनको अच्छे से वो करना पड़ता। मैंने सोचा कि चलो बॉईल कर लेते हैं, तो मटर मैंने बॉईल कर लिए हैं तो जल्दी से ही हमारी बनकर तैयार हो जाएंगी।
तो ये देखिए, मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है और इसमें ना तेल छोड़ दिया है, अभी आप देख सकते हो। और इसमें ना मैंने हल्दी डाल दी है और कस्तूरी लाल मिर्च डाल दी है। मैंने ना वो वैसी मिर्च नहीं डाली है लाल मिर्च, क्योंकि ना पहले ही से ही इसमें मैंने हरी मिर्च ऑलरेडी डाल रखी थी तो इसीलिए नहीं डाली है, कलर वाली लाल मिर्च डाल दी है। अभी फटाफट से मैं इसमें डालूँगी कस्तूरी मेथी। ये मैंने कस्तूरी मेथी डाल दी है और ये ले ली है मैंने ताज़ा क्रीम, तो इसको भी डालूँगी मैं इसमें। ये देखिए, इसको भी डाल दूँगी और इसको ना आपस में मिला दूँगी अच्छे से। और मैं डाल दूँगी इसमें मटर। तो अभी मैंने ना इसमें मशरूम भी डाल दी हैं, मटर भी डाल दी हैं, ये देखिए। और अब सब्जी को ढक दूँगी और इसे ना बनने दूँगी। तो इधर बनने लगी हैं गर्मा गर्म रोटियाँ, ये देखिए। यहाँ पर मैं बना रही हूँ गर्मा गर्म रोटियाँ, फूली फूली नरम नरम। ये देखिए कितने अच्छे से फूली है रोटी। तो रोटी तो हमारी बनकर हो गई है तैयार। और अभी ना आपको सब्जी दिखाते हैं कि सब्जी कैसी बनी है, फिर लगाएंगे प्लेट। तो ये देखिए हरा धनिया भी मैंने डाल दिया है। सब्जी का कलर बहुत ही प्यारा आया है। वो तो कैमरे में ना बिल्कुल क्लियर आ नहीं रहा है जैसा है। ये देखिए सब्जी ना बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हुई है। चलो प्लेट लगाते हैं अभी। तो ये देखिए प्लेट लगकर हो गई है तैयार। ये देखिए गर्मा गर्म रोटियां, मट्ठा और मटर मशरूम की सब्जी। ये देखिए तो प्लेट मैंने लगा दी है। आप सब भी आ जाइए खाना खाने के लिए और फिर बताइए कैसा बना है। सलाद ले ली है और ये है मट्ठा है, रोटियां हैं और सब्जी है। तो आप सब भी आ जाइए खाने के लिए और फिर बताइए कैसा बना है। और इस वीडियो का ना मैं यहाँ पर एंड भी करूँगी। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और मुझे कमेंट करना ना भूलें। मिलेंगे कल आपसे एक अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहिए, प्यारे प्यारे कमेंट करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.